नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, appointment, police verification समेत वीज़ा और पासपोर्ट संबंधित बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां दी जाती हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ECNR मतलब कि immigration check not required passport बनवाने संबंधित वो सभी कागजात के बारे में जो कि आप एडिशनली लगा सकते हैं अगर आपको ECNR passport बनवाना है तो। बेसिकली गाइज, ECNR passport जो है उन लोगों की ज़रूरत होती है जो कि Arab countries like Dubai, UAE, Oman, Qatar, Kuwait ऐसे कंट्रीज़ में एज अ हेल्पर या फिर किसी जॉब के पर्पज़ से जाना चाहते हैं। और कुल मिला जुला के शॉर्ट फॉर्म में कहें तो इसको मैट्रिक पास वाला पासपोर्ट भी बोलते हैं, क्योंकि जो इसकी जो न्यूनतम जो कि आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए अगर आपने ECNR passport बनवाना है तो वो है टेंथ पास। मतलब ये कि जिनके पास टेंथ पास का सर्टिफिकेट होगा, मार्कशीट होगा, वो बहुत ही आसानी से जो है अपने ECNR passport के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन जो कि टेंथ पास नहीं हैं या फिर कह सकते हैं कि उनका मार्कशीट जो है वो गुम हो गया, चोरी हो गया, या फिर आ, उनके घर में बाढ़ आया था उसमें दहा गया। कुल मिला जुला के अभी आपके पास जो है आपका टेंथ का मार्कशीट नहीं है, या फिर आप पढ़े लिखे हैं लेकिन अभी आपके पास जो आपका मार्कशीट आपके पास है भी, लेकिन उस पर जो भी डिटेल्स हैं, जैसे कि जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आपके आधार कार्ड से मैच नहीं कर रहा है, आपके मार्कशीट पे जो आपका नाम और टाइटल है वो आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड से आ, मैच नहीं कर रहा है। बहुत सारे ऐसे डिटेल्स होते हैं जिसमें मिसमैच हो जाता है। और चूंकि पासपोर्ट अपॉइंटमेंट के समय अगर आपके किसी भी दो डॉक्यूमेंट के बीच में अगर कुछ मिसमैच होता है, यहाँ तक कि एक छोटा से छोटा अगर स्पेलिंग मिस्टेक भी होता है तो वो आपको वापस लौटा देते हैं और आपको खामखा जो है एक अच्छी खासी परेशानी का सामना करना पड़ता है। आपको फालतू में है जो आ, आ, आपको फिर से बार बार अपॉइंटमेंट लेना होता है, आपको आरपीओ जाना होता है। तो बेसिकली गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आ, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, बहुत सारे लोग ये आ, सोचते हैं कि ECNR passport बनवाने के लिए जो है उनको टेंथ का मार्कशीट होना बेहद ज़रूरी है। मतलब कि जिनके पास टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट नहीं है वो अपना जो है ECNR passport नहीं बनवा सकते हैं। तो ये सबसे बड़ी गलती है, ये सबसे बड़ा भ्रम है जो कि बहुत सारे लोग जो है जाने अनजाने में ऐसी बातों को शेयर करते हैं। Apart from the tenth marksheet and certificate, बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको आप लगा सकते हैं जो कि और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं एज कंपेयर टू टेंथ का मार्कशीट।
तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं वो सभी डॉक्यूमेंट जो कि आप टेंथ के मार्कशीट की जगह भी लगा सकते हैं अपने ECNR passport को बनवाने के लिए। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबी इसीलिए हो रही है क्योंकि मैं आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल बारीकी से समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको ECNR passport किस लिए बनवाना है, क्यों बनवाना है। और अगर आपको जो इन कंट्रीज जो मैंने बताए सऊदी अरब में, अगर आपको यहाँ पे काम के सिलसिले में जाना है तभी आप बनवाएं, नहीं तो आप जो है ECR passport ही बना सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं होता है। तो बेसिकली गाइस, जो सबसे स्ट्रॉन्ग डॉक्यूमेंट होता है आपके ECNR passport के लिए वो होता है आपका ITR file का, जो आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं उसका जो डॉक्यूमेंट होता है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एविडेंस होता है आपके ECNR passport के लिए। ऐसे में अगर आप, आप में से जो लोग नया पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आपके पास ITR file का जो है डॉक्यूमेंट है तो आप बिल्कुल टेंथ का मार्कशीट को छोड़ दें, उसकी जगह आप अपने ITR file को ही लगाएं, क्योंकि इससे फ़ायदा ये होगा गाइज, क्योंकि अपॉइंटमेंट के बाद जो आपका टेंथ का जो मार्कशीट आप वहाँ पे देते हैं वो पासपोर्ट सेवा केंद्र से जाता है आपके बोर्ड ऑफिस, जिस बोर्ड से आपने अपना टेंथ क्लियर किया होगा। तो आप सोच सकते हैं कि बोर्ड आपके पासपोर्ट सेवा केंद्र से बोर्ड ऑफिस जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के लिए, वहाँ पे कितना दिन पेंडिंग रहेगा, वहाँ से कब वेरीफाई होकर आएगा। कुल मिला जुला के इस सारे प्रोसेस में जो है कभी-कभी जो है दो तीन महीने तक का भी टाइम लग जाता है। तो ऐसे में अगर आप अपना ITR file वहाँ पे लगा देते हैं तो ये बिल्कुल चुटकियों का खेल है, क्योंकि ITR जो है वो फर्जी होता ही नहीं है। तो बेसिकली गाइज वो तुरंत ही जो है आपका पासपोर्ट ECNR के लिए जो है उसी समय वो अप्रूव हो जाएगा, चूँकि जो कि टेंथ के मार्कशीट जब तक वेरिफिकेशन होकर बोर्ड ऑफिस से नहीं आता है तब तक उसकी जो फाइल है वो आगे नहीं बढ़ती है। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है अगर आप जल्दी में अपना पासपोर्ट बनवाना चाहते हैं। अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न भरते हैं तो आप हमेशा जो है ITR को प्रायोरिटी दें, आप टेंथ के मार्कशीट को छोड़ दें। अगर मान लेते हैं कि आप जो है टेंथ पास भी नहीं है, अगर आप ITR भी नहीं भरते हैं और अगर आपको ECNR passport चाहिए तब क्या करेंगे? तो गाइज इसके लिए और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट हैं, जैसे कि आपके ज़मीन का, आपके प्रॉपर्टी के पेपर्स। गाइज आपके पास कोई भी ऐसा प्रॉपर्टी है जिसका जो वैल्यू है वो अगर पाँच लाख से ऊपर का होता है तो आप उस पेपर को, अपने उस प्रॉपर्टी के पेपर को भी आप जो है एज ए ECNR के तौर पे आप लगा सकते हैं, वो भी एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस माना जाता है। सो, वो खाली ज़मीन का हो या फिर आपके घर का पेपर हो, आप उसको भी ECNR document में आप उसको अटैच कर सकते हैं। वहाँ पे भी आपको टेंथ की मार्कशीट जो है वो देने की ज़रूरत नहीं होती है। बेसिकली दोस्तों टेंथ का जो एक ये पैमाना रखा गया है ये सबसे मिनिमम है, सबसे निचले स्तर का, मतलब कि अब गवर्नमेंट सोचती है यार कि अब कैसे आइडेंटिफाई करे बंदों को, तो वो ये मान लेती है कि चलो कम से कम टेंथ पढ़ा लिखा हो, चलो उसको हम ECNR देंगे।
जबकि जो बंदा आईटीआर फ़ाइल कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि वो कितना वेल एस्टेब्लिश होगा, उसके पास अच्छी खासी प्रॉपर्टी होगी, तो सरकार भी जानती है कि भाई ऐसे बंदे जो हैं ये वाकई में जो है ECNR passport के हकदार हैं। सो दोस्तों आईटीआर की फाइल हो गई और आपके ज़मीन की या फिर प्रॉपर्टी के पेपर्स हो गए। अपार्ट फ्रॉम that अगर आपने अपना एलआईसी करवाया हुआ है, जी हाँ, अगर आपने अपने एलआईसी मतलब कि जीवन बीमा करवाया हुआ है या फिर अलग अलग कंपनियों से, जैसे कि H D F C life, I C I C I Lombard, कुल मिला जुला कि अगर आपने किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से अपना आपने लाइफ इंश्योरेंस किया हुआ है तो आपका जो उसको प्रीमियम का पर्ची मिलता है जिस पे आपका नाम और आपका डेट ऑफ बर्थ भी मेंशन होता है, तो आप उसके ऊपर भी जो है आप ECNR passport के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वो भी एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग एविडेंस माना जाता है ECNR passport के लिए। सो दोस्तों आईटीआर का जो इनकम टैक्स का फाइल का रिटर्न का पेपर हो गया, आपके प्रॉपर्टी या फिर आपके घर का पेपर हो गया, या फिर जो आपका आ, ये कह सकते हैं कि आ, आ, लाइफ इंश्योरेंस मतलब कि जीवन बीमा के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इसके प्रीमियम को भी आप आ, जो है ECNR passport के लिए एज ए डॉक्यूमेंट यहाँ पे भी लगा सकते हैं। ये भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट काम करता है और इसकी जो वैल्यू होती है वो टेंथ के मार्कशीट से भी कहीं ज़्यादा होती है, क्योंकि जो बंदा केवल टेंथ का मार्कशीट लगाता है तो उसको जो है गवर्नमेंट के पास उसके बारे में और ज़्यादा जानकारी नहीं होती है कि ये बंदा कितना फाइनेंशियली एक्टिव है, कितना वेल्दी है, इसका समाज में सोसाइटी में कितना एग्जिस्टेंस है। वो केवल जो है एक मिनिमम पैमाना रख दिया गया कि किसी तरीके से बंदा अपना पासपोर्ट बना ले, बाहर जाकर कुछ काम धाम कर ले, भाई कि अब देश में ऐसे भी इतनी गरीबी है। So apart from that guys, अगर आप भी जो है ECNR passport बनवाना चाहते हैं और अगर आपने अभी तक यही सुना था कि केवल टेंथ का मार्कशीट ही है वही ज़रूरी होता है, तो ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल भ्रम है। आप जो है मेरे बताए हुए जो भी मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं उसके आधार पे भी आप अपना ECNR passport बहुत ही आसानी से बनवा सकते हैं। दोस्तों अगर इससे संबंधित अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन है, किसी और तरीके का कोई और इशू है, तो बेशक आप मुझे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट पूछ सकते हैं। चैनल के अबाउट सेक्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, आप वहां भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। जय हिंद।